वर्ल्ड कप को अभी दो साल बाकी हैं, लेकिन श्रीलंका में चार मैच और तीन पारियां Dhoni ने ऐसी खेली कि Ravi Shastri Dhoni के मुरीद हो गए। मतलब कोच ने यह साफ कर दिया है कि 2019 वर्ल्ड कप के लिए Dhoni इस टीम के अहम किरदार निभाएंगे। Ravi Shastri का कहना है कि Dhoni तो अभी आधा भी नहीं खत्म हुए हैं, is not even half finished. इसका मतलब है कि वो इस बात को भी समझते हैं कि इस टीम के मध्यक्रम की जो कमजोरी है उसकी ग्लू यानी उसे जोड़ने का काम सिर्फ Dhoni करते हैं। आ, ये सच है कि भारत के पहले तीन बल्लेबाज इस दुनिया के सबसे बेहतरीन बल्लेबाज हैं, लेकिन जब ये तीन रन नहीं बनाते या जिस दिन भारत की विकेटें जल्दी गिर जाएंगी तो मध्यक्रम में थोड़ी सी कमजोरी है। हालांकि Dhoni की फिटनेस को लेकर, Dhoni की विकेट कीपिंग एबिलिटी को लेकर कभी कोई सवाल नहीं था, लेकिन इस सीरीज से पहले कोच के बयान से पहले चीफ सिलेक्टर एम एस के प्रसाद ने जो कहा था शायद वो सबके जहन में था। उन्होंने कहा था कि Dhoni को मैच दर मैच, सीरीज दर सीरीज इवेलुएट किया जाएगा, देखा जाएगा कि Dhoni में कितनी क्षमता है। और साफ भी है, 36 साल Dhoni की उम्र आज है और 38 साल की उम्र में वर्ल्ड कप 2019 का खेला जाएगा। आ, लेकिन आ, पहला मैच जिस तरह से उन्होंने बचाया और जिस स्थिति से Dhoni ने उस मैच को बचाया, उसके बाद एकदम सारे के सारे जो उनके डिट्रैक्टर्स थे, जो उनके क्रिटिक्स थे, आलोचक थे, वो एक बार फिर फैन बन गए। और तीन पारियां खेलने के बाद इस पूरी सीरीज में वो आउट तो हुए नहीं है। Ravi Shastri ने यह कहना कि Dhoni इस टीम का सबसे पॉजिटिव इन्फ्लुएंस है, न सिर्फ मैदान पर बल्कि मैदान के बाहर ड्रेसिंग रूम में भी, तो यह दर्शाता है कि विराट कोहली और Ravi Shastri की सोच में Dhoni अभी भी अव्वल हैं। आ, दो साल में कुछ भी हो सकता है, सब कुछ बदल भी सकता है, लेकिन Dhoni की फिटनेस को देखते हुए और उनकी मोटिवेशन को देखते हुए फिलहाल ये कहना गलत नहीं होगा कि 2019 वर्ल्ड कप आ, जो इंग्लैंड में खेला जाना है उसमें Dhoni टीम में होंगे। और अगर भारत फाइनल तक जाता है जो इसी लॉर्ड्स के मैदान में खेला जाएगा तो Dhoni नीले कपड़ों में आपको जरूर नजर आएंगे। फिलहाल आपको एक बार फिर बता दें कि स्पोर्ट्स तक यूट्यूब चैनल को आप सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और इसी तरह से अपना प्यार हमें देते रहिए।